Hello to all, welcome again on my YouTube channel creative and info hub. मैं हूं मनीषा मीना और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं एक और पाठ योजना वीडियो। इस वीडियो में हम हिंदी का Lesson Plan देखेंगे जिसका उप विषय यानी कि प्रकरण हमारा है चावल की रोटियां। क्लास फिफ्थ के लिए ये Lesson Plan होने वाला है। बहुत ही अच्छी स्ट्रैटेजी मैंने इसमें आप लोगों के लिए प्लान की है एंड मुझे उम्मीद है कि ये Lesson Plan आपको पसंद आएगा। If yes, do like this video, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आप डीएलएड ट्रेनी हैं या फिर आप बीएड ट्रेनी हैं, आपको इस तरीके के बहुत सारे लेसन प्लान्स बनाने होते हैं हर सब्जेक्ट के। तो सारे बहुत सारे लेसन प्लान्स इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। उसके अलावा जो आपके असाइनमेंट्स होते हैं, चाहे वो आपके स्कूल एक्सपीरियंस के असाइनमेंट्स हो या फिर आपके सब्जेक्ट्स के इंटरनल असाइनमेंट्स हो, सभी मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। इसके अलावा सी टेट की videos हों या फिर आपकी टॉपिक वाइज लेक्चर videos हों, वो भी मेरे चैनल पे अवेलेबल हैं। तो उन सब के लिए एक सब्सक्राइब करना तो बनता है। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो विदाउट वेस्टिंग टाइम। तो सबसे पहले जब आप जिस पेज पे लिख अपना Lesson Plan स्टार्ट करेंगे तो उस पेज के सेंटर में आप इस तरीके से पाठ योजना लिखेंगे और फिर आप उसको सीरियल नंबर देंगे। उसके बाद आप लिखते हैं छात्र अध्यापिका का नाम, जहाँ पे आपका नेम आएगा, उसके नीचे विषय और उपविषय। अब बहुत सारे बच्चे क्या बोलते हैं कि मैम उपविषय अलग होता है और प्रकरण अलग होता है, तो ऐसा कुछ नहीं है। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल आप बड़ी क्लासेस में विषय आपका हो जाता है सोशल साइंस, उप विषय में आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सिविक्स लिख सकते हो और प्रकरण में आप टॉपिक लिख सकते हो। बट it's depend, क्योंकि वहाँ पे उसके सब सब्जेक्ट्स हैं, बट हिंदी का कोई सब सब्जेक्ट नहीं है, तो आप हिंदी लिखेंगे। बाकी हाँ, इट्स अप टू you कि अगर आप विषय में हिंदी के साथ यहाँ ब्रैकेट में कविता, कहानी, एकांकी, नाटक, जिसका भी आप Lesson Plan बना रहे हो, आप उसे मेंशन कर सकते हो। ओके, सो I hope यहाँ तक क्लियर हुआ होगा कि हमारा आज का जो टॉपिक है, उप विषय है, वो है चावल की रोटियाँ। देन सेम राइट साइड पे हम डेट लिखेंगे। डेट का कॉलम आप खाली छोड़ना, क्योंकि जिस दिन आप Lesson Plan ये डिलीवर करोगे उस दिन का Lesson Plan डेट आप यहाँ पे लिखोगे, ठीक है। एट द टाइम आपको क्लास में जाने से पहले एग्जामिनर ऑब्जर्वर को सबमिट करने से पहले आप डेट डाल के दोगे, ठीक है। उसके बाद आप कक्षा लिखोगे जो कि हमारी है फिफ्थ, और अवधि हमारी रहेगी पचास मिनट। ये वाला जो Lesson Plan है ये मैंने पचास मिनट को ध्यान में रख के बनाया है, बट आप इसमें कुछ चेंजेस कर सकते हो और इसको thirty two thirty five minutes के अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर सकते हो।
क्योंकि आ, हमारा ऑनलाइन एसईपी हुआ है तो हम लोगों को ऑनलाइन पढ़ाना होता था और दो घंटे हम लोगों की एसईपी होती है, तो जिसमें पर बच्चे को एक घंटा पढ़ाने का मौका मिलता है, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने Lesson Plan बनाया है। बट इन केस अगर कोविड ख़त्म होता है और आप स्कूल में जाके लेसन प्लान्स पढ़ा डिलीवर करते हो तो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो। ओके, बढ़ते हैं आगे। बेसिक इंट्रोडक्शन के बाद आप नेक्स्ट हेडिंग देंगे विशिष्ट उद्देश्य। ये क्योंकि मैंने स्कैन करके आपके साथ शेयर कर रही हूँ तो इसमें आपको पेन्स के जो कलर हैं ब्लू एंड ब्लैक, आप उन्हें रिकग्नाइज़ नहीं कर पा रहे हो, बट जैसे कि आपका विशिष्ट उद्देश्य है तो उसको आप ब्लैक पेन से लिख के हाईलाइट कर सकते हो। तो देखते हैं कि इस टॉपिक को पढ़ाने का हमारा क्या उद्देश्य है। बच्चे चावल के महत्व के बारे में जान पाएंगे, चावल से क्या-क्या बनाया जा सकता है वो जान पाएंगे, हमें अपनी चीज़ों को सबके साथ बांट के खाना चाहिए। उसके बाद है हमें अपने मन में किसी दूसरे व्यक्ति के लिए गलत सोच नहीं रखनी चाहिए। तो ये तीन चार उद्देश्य हैं हमारे इस टॉपिक को पढ़ाने के। उसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग देंगे शिक्षण सहायक सामग्री। यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी मास्क और बच्चे यानी कि स्टूडेंट्स। देखो जो आपके स्टूडेंट होते हैं ना वो आपका सबसे अच्छा टीएलएम होता है। लाइक अगर आपके पास कुछ भी नहीं है एज अ टीएलएम तो आप अपने स्टूडेंट्स को as a TLM use कर सकते हो, क्योंकि उनके पास लॉट ऑफ Creative आइडियाज़, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। एक बच्चा मतलब बहुत ज़्यादा Creative होता है तो आप उसको अपनी टीचिंग प्रैक्टिस के दौरान पॉजिटिव वे में यूज़ कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग दोगे शिक्षण विधि, जिस मेथड का आप यूज़ करोगे इस पर्टिकुलर टॉपिक को पढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ प्रदर्शन विधि यानी कि प्रेजेंटेशन मेथड, नाटक यानी कि रोल प्ले और क्रियाकलाप विधि यानी कि एक्टिविटी मेथड। उसके बाद हम हेडिंग देते हैं पूर्व ज्ञान। ठीक है, पूर्व ज्ञान मतलब बच्चों को इस टॉपिक से संबंधित पहले से कितनी नॉलेज है, यानी प्रीवियस नॉलेज। ठीक है, तो इसमें हम ज़्यादातर क्या करते हैं, बच्चों से क्वेश्चंस पूछते हैं। तो वन मिनट, आप इस तरीके से इसमें एक टेबल बनाएंगे। उस टेबल को आप तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। ऐसे आपका जो फर्स्ट पार्ट रहेगा वो होगा क्रम संख्या, देन प्रस्तावित प्रश्न जो आप एज अ टीचर बच्चों से करेंगे, और संभावित उत्तर कि हाँ आपके पूछे गए प्रश्नों का बच्चे क्या उत्तर करेंगे, एक्सपेक्टेड आंसर्स आप लिखेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी आप सभी ने कभी रोटी खाई है?
वो बोलेंगे हाँ। बट I think यहाँ पे आपको पूछना चाहिए था कि आपने किस किस से बनी हुई रोटी खाई है, तो बच्चे बता सकते थे मक्के की, बाजरे की, आटे की, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। Then है हमें किन किन चीज़ों की रोटी बना सकते हैं। हाँ, तो सेम ही है जो मैंने आपको बताया, वो यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन सेकंड में पूछ लिया है, तो बच्चे इसका विभिन्न उत्तर करेंगे। उसके बाद बढ़ते हैं हमारे थर्ड क्वेश्चन की तरफ। आपने कभी रोटी बनाई है? तो बच्चे बोलेंगे हाँ या ना। वैसे तो क्लास फिफ्थ में I don't think so कि कोई ऐसा बच्चा होगा जिसने रोटी बनाई होगी, बट इन केस हम हाँ भी लिख देंगे और ना भी लिख देंगे, क्योंकि हो सकता है एक आधा बच्चा ने कभी रोटी बनाई हो। उसके बाद है फोर्थ प्रश्न। अच्छा, तो हम एक विभिन्न प्रकार की रोटी के बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चे सोचेंगे कि विभिन्न प्रकार की रोटी, हमने तो इतने सारे तरह की आटे की रोटी खाई है, आज मैम कौन से रोटी के बारे में हमें बताएगी। तो बच्चों के मन में ना क्यूरियोसिटी हो जाएगी, बच्चे और इंटरेस्ट लेके सुनेंगे कि आज मैम हमें क्या स्पेशल बताने वाली है। तो ये बच्चों के लिए प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन हो जाएगा, जिसको हम बोलते हैं समस्यात्मक प्रश्न। ठीक है, अब इसी समस्यात्मक प्रश्न को आप कनेक्ट करेंगे अपने उद्देश्य कथन से, यानी कि अनाउंसमेंट ऑफ द टॉपिक. अब आप बताएंगे तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे पाठ चावल की रोटियां। इससे पहले ना ही आप ब्लैक बोर्ड पे लिखेंगे, ना ही बच्चों को बताएंगे कि आप क्या पढ़ाने वाले हैं। उसके बाद नेक्स्ट हेडिंग देते हैं हम प्रस्तावना। यह पाठ रोटियों के ऊपर है, जिसमें भिन्न भिन्न पात्र हैं जो कि अपने एक दोस्त के घर में आते हैं। वह दोस्त अपने चावल की रोटियों को छिपा देता है, जिससे उसके दोस्त उन्हें खा ना सके। तो ये पाठ का बेसिक एक लाइन में, एक सेंटेंस में ओवरऑल बताया हुआ था कि पाठ एक्चुअली है क्या। ओके, ये टोटली ऑप्शनल होता है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग, आपका मेन बॉडी जो होता है Lesson Plan का, वो होता है प्रस्तुतिकरण। तो इसमें भी आप टेबल बनाएंगे। ठीक है, टेबल कैसे बनाएंगे मैं बता देती हूँ, क्योंकि मैंने जैसे बोला इसमें आपको लाइंस क्लियर नहीं हो पा रही है, तो ये लीजिए, मैंने आपके लिए लाइंस क्लियर कर दी हैं। इस तरीके से आप बनाएंगे। फर्स्ट होता है क्रम संख्या का, सेकंड होता है शिक्षण बिंदु, और थर्ड आपका कक्षा कक्ष क्रियाकलाप आप बोलते हैं। कक्षा कक्ष क्रियाकलाप क्या होता है, जैसे कि ये दोनों कॉलम हैं, छात्र अध्यापिका गतिविधि और छात्र क्रियाकलाप, हम इन दोनों को एक ही कॉलम में कंबाइन कर देते हैं और उसको हम हेडिंग देते हैं कक्षा कक्ष क्रियाकलाप। ठीक है, आप मेरी लेटेस्ट videos भी देख सकते हैं, उसमें मैंने लेटेस्ट फॉर्मेट का यूज़ किया है। और लास्ट कॉलम आपका होता है मूल्यांकन का। तो फर्स्ट टीचिंग पॉइंट हमारा क्या है, पाठ से अवगत कराना या फिर पाठ में आए पात्रों से अवगत कराना। तो छात्र अध्यापिका क्रियाकलाप में आप लिखेंगे, छात्रों पाठ में विभिन्न प्रकार के पात्र हैं, जिसमें मुख्य पात्र है कोको, नीनी, तिनसु, मिमी और उबातुन। उसके बाद छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, ठीक है। इसके बाद बढ़ते हैं आगे, फिर नाटक। छात्र अध्यापिका छात्रों के बीच में से पांच बच्चों को उठाकर उन्हें एक एक पात्र सौंप देगी। छात्र क्रिया में हम लिखेंगे, छात्र अध्यापिका के साथ सहभागिता करते हुए नाटक में भाग लेंगे। मूल्यांकन प्रश्न में आप लिखेंगे, छात्र अध्यापिका निरीक्षण करेंगी कि छात्र ध्यानपूर्वक सुन रहे हैं क्या। इसके बाद छात्र अध्यापिका सभी पात्रों को मास्क देंगी। देन सेकंड टीचिंग पॉइंट हमारा है नाटक का प्रारंभ। अब यहाँ से कहानी जो आपकी है, कहानी को आप एक नाटक, क्योंकि ये कहानी एक नाटक है, तो आप इस कहानी को अगर नाटक के माध्यम से बच्चों के सामने प्रस्तुत करेंगे तो बच्चे ज़्यादा एक्टिव होंगे, उन्हें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो सेकंड पॉइंट है हमारा नाटक का प्रारंभ। नाटक शुरू होता है। छात्र क्रिया, छात्र नाटक के माध्यम से पात्र को समझते हैं। मूल्यांकन प्रश्न में हम लिखेंगे, छात्रों से प्रश्न पूछना कि कहानी में कुल कितने पात्र हैं। थर्ड टीचिंग पॉइंट, कोको का आना। छात्र जो कोको बनाना है पाठ पढ़ता हुआ। अब जो कोको की लाइंस हैं वो जो पर्टिकुलर स्टूडेंट कोको का लीड रोल प्ले कर रहा है वो उसका एक्ट करेगा, उसकी लाइंस को पढ़ेगा और बाकी के बच्चे उसको सुनेंगे। आ, तो इसमें बेसिकली क्या है, जो पूरी स्टोरी है आपकी, आप उसे एक नाटक के थ्रू प्रेजेंट करते हो और बीच-बीच में जैसे ही एक सीन ख़त्म होता है, जो प्यूपिल टीचर है आप उस एक पर्टिकुलर सीन से बच्चों से क्वेश्चंस पूछोगे, जो आपका हो जाएगा इवैल्यूएशन क्वेश्चन, ताकि आपको पता चले कि हाँ बच्चों को समझ में आ रहा है। यही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ बच्चे ही प्रेजेंट करते जा रहे हैं नाटक में और आप उन्हें कुछ बता ही नहीं रहे हो, ठीक है। एक पर्टिकुलर सीन ख़त्म होने से पहले, जैसे कोई अपकमिंग सीन है, नेक्स्ट क्या बच्चे प्रेजेंट करेंगे उसके बारे में पहले आप बच्चों को बताएंगे कि अब कहानी में ऐसे ऐसे होता है। उसके बाद बच्चे आ, वो जो उस सीन का रोल प्ले है वो करके दिखाएंगे और बाकी बच्चे उस सीन के आधार पे अपनी समझ बनाएंगे। उसके बाद एज ए टीचर आप उस सीन से बच्चों से कुछ क्वेश्चंस पूछेंगे ताकि आपको पता चल पाए कि हाँ बच्चों को कहानी समझ में आ रही है। अगर नहीं आती तो आप बच्चों को किसी और मेथड से उसे एक्सप्लेन करेंगे, उसे समझाएंगे।
इसी तरीके से वन बाय वन सभी आते हैं, जैसे कि पहले कोको आया, उसके बाद नीनी आई, फिर नीनी और कोको की वार्तालाप शुरू हुई। तो ये सारे टीचिंग पॉइंट्स हैं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कोको और नीनी के बाद हमारा सिक्स्थ टीचिंग पॉइंट है कोको और नीनी की वार्ता के बीच में मिमी। अब एक थर्ड कैरेक्टर है मिमी, वो भी आ जाती है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, मिमी के बाद आता है तिनसु। ठीक है, तिनसु के बाद कौन आता है? उबातुन। तो एक एक करके जितने भी उसके फ्रेंड्स होते हैं वो सारे उसके घर पे आ जाते हैं और वो उन सबसे अपनी चावल की रोटियां बचाता फिरता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप छोटे-छोटे से टीचिंग पॉइंट्स बना सकते हैं। देन नाइन्थ टीचिंग पॉइंट हमारा है कहानी का सारांश। अब लास्ट में आप एक बार पूरी कहानी का सारांश बच्चों को बताएंगे। ठीक है, तो इसमें क्या है, तो इस पार्ट से हमें यह पता चलता है कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। एक झूठ को छुपाने के लिए हमें कई हज़ार झूठ बोलने पड़ते हैं, जैसे कोको ने किया और उसे अंत में कुछ नहीं मिला। छात्र क्रिया में हम लिखेंगे छात्र सारांश को सुनते हैं। मूल्यांकन प्रश्न हमारा हो जाएगा कि आपको इस पाठ से क्या सीख मिली। इसके बाद हम नेक्स्ट हेडिंग लगाते हैं पुनरावृत्ति। इसमें आप बच्चों से कुछ क्वेश्चंस पूछें, क्योंकि आपने पूरा जो ये टॉपिक था वो एक रोल प्ले के थ्रू समझाया, क्योंकि ये 50 मिनट को ध्यान में रख के बनाया गया था, तो इतने टाइम पीरियड में आप रोल प्ले आराम से करवा सकते हो। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, पाठ में कौन-कौन से पात्र थे? देन सेकंड प्रश्न, चावल की रोटियां किसने छुपाई, क्या उसे वह खाने के लिए मिली? तो इस तरीके से आप नाटक कहानी के आधार पर कुछ प्रश्न बच्चों से करेंगे। उसके बाद है आओ करें, यानी कि होमवर्क। आप सभी चावल से बनने वाली एक खाने की विधि लिखकर लाएंगे। तो यहाँ पे हमने इस टॉपिक को किससे कनेक्ट किया, होम साइंस के साथ हमने कनेक्ट कर दिया। तो हम ये बोल सकते हैं कि ये एक इंटीग्रेटेड एकीकृत पाठ योजना है। उसके बाद नेक्स्ट हम लास्ट हेडिंग देते हैं पर्यवेक्षक टिप्पणी या सुझाव। पर्यवेक्षक कौन होता है? ऑब्जर्वर। आप ये लेसन प्लान डिलीवर करेंगे तो ऑब्वियसली आपको ऑब्जर्व करेंगी आपकी ऑब्जर्वर, तो वो अपनी ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे आपको जो रिमार्क देंगी, तो ये वो रिमार्क वाला कॉलम है जहाँ पे वो आपको रिमार्क देंगी और साइन करेंगी। तो ये था आज का लेसन प्लान जिसका टॉपिक था चावल की रोटियां। आप इस टॉपिक को और भी बहुत अलग-अलग तरीके से पढ़ा सकते हो, बट मैंने यहाँ पे रोल प्ले मेथड का यूज़ किया। तो आई होप आपको ये लेसन प्लान पसंद आया होगा। If yes, do like this video, share करना एंड चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट एक नए लेसन प्लान वीडियो में, तब तक के लिए बाय, सी यू।